नमस्कार दोस्तों FNN NEWS में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेटा ऑन व्हाट्सएप की ओर से इंटरनेशनल वन टाइम पासवर्ड की एक नई कैटेगरी पेश की गई है। इससे भारत में बिजनेस मैसेज भेजने की कीमत में इजाफा होगा। व्हाट्सएप के इस कदम से कंपनी की कमाई में इजाफा होने की उम्मीद है। इकोनॉमिक्स टाइम्स की रिपोर्ट के अनुसार इंटरनेशनल मैसेजेस की कीमत पहले से 20 गुना ज्यादा बढ़ गई है। हालांकि आम यूजर्स पहले की तरह फ्री में व्हाट्सएप इस्तेमाल करते रहेंगे। नए फैसले का असर बिजनेस एसएमएस पर होगा। देने होंगे दो दशमलव तीन रुपये प्रति एसएमएस। व्हाट्सएप की नई इंटरनेशनल मैसेज कैटेगरी के तहत प्रति मैसेज में दो दशमलव तीन रुपये देने होंगे। यह नियम एक जून से लागू हो जाएगा। इसका असर भारत और इंडोनेशिया दोनों देशों के कारोबार पर देखने को मिलेगा। व्हाट्सएप के नए फैसले से इंटरनेशनल कंपनियों जैसे अमेजन, गूगल और माइक्रोसॉफ्ट का कम्युनिकेशन बजट बढ़ जाएगा। दरअसल नॉर्मल इंटरनेशनल वेरिफिकेशन ओटीपी के मुकाबले व्हाट्सएप से वेरिफिकेशन करना सस्ता होता था। पहले क्या था रेट? इससे पहले तक लोकल एसएमएस भेजने के लिए टेलीकॉम कंपनियां जीरो दशमलव एक दो पैसे प्रति smscharge करती थी, जबकि इंटरनेशनल प्राइस 4.13 रुपीज प्रति एसएमएस था। जबकि व्हाट्सएप की ओर से इंटरनेशनल एसएमएस के लिए जीरो दशमलव एक एक पैसे प्रति smscharge किया जाता था, जिसे बढ़ाकर दो दशमलव तीन रुपये प्रति एसएमएस तक कर दिया गया है। भारत एक बड़ा मार्केट। बता दें कि भारत में इंटरप्राइजेज मैसेज में रैपिड ग्रोथ दर्ज की जा रही है, जिसका मार्केट शेयर करीब छिहत्तर सौ करोड़ रुपए हो गया है। इसमें SMS, push message, OTP verification, application login, वित्तीय लेन देन, सर्विस डिलीवरी जैसे मैसेज शामिल हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये जानकारी, हमें कमेंट करके बताएं, साथ ही लाइक और शेयर भी करें।